जो टॉपिक है आज ये जिंदगी से रिलेट करेगा। आपने कभी ना कभी दूध नाम सुना होगा, मिल्क। मुझे लगता है कि इंसान की उत्पत्ति के बाद ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट होता है, है ना। उसको मापा किस में जाता है? लीटर में, एम एल में, उसी की इकाई है, है ना। तो हम इस समय सीख रहे हैं क्या? कन्वर्जन। ऐसे ही बोलते हैं ना, इंग्लिश सही है ना, स्पेलिंग मुझे बताना, अंग्रेजी हमारी थोड़ी लचक पचक है। कन्वर्जन ऑफ यूनिट, राशि परिवर्तन ना, मात्रकों का परिवर्तन, जिसमें आज हम लीटर से मिलीलीटर और लीटर से एम एल इंग्लिश में लिखा है, किलो लीटर से लीटर, किलो लीटर से लीटर, लीटर से किलो लीटर, हेक्टा लीटर, डेसीलीटर वगैरह वगैरह, ये सब पढ़ेंगे, ठीक है। इसके पहले जो पढ़ा था उसको थोड़ा सा रिवीजन करेंगे, आप लोग एक बार ट्राई करिए, उसके बाद हम टॉपिक पे चलेंगे। चलिए जवाब दीजिए, तीन चार क्वेश्चन थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे, फिर हम रेगुलर टॉपिक पे बढ़ेंगे, ठीक है। चलो भाई, जिनको लगता है कि फर्स्ट में ए सही है 3.6 केजी, वो लिखेंगे मेरे भैया वन ए। का लिखवा? वन ए। और जिनका लागत आएगी नहीं ये तो गलत है, ये ई वाला सही है छुटकौआ, तो वन डी लिख देंगे वो बस। चलो, काजल सिंह आर्या, अनार सिंह, जावेद अख्तर, शाहनाज परवीन, रोहित, पंकज, आशीष, नैना यादव, आलोक कुमार, पापा की प्रिंसेस, ये इनका नाम है। इसके बाद मैं और किसी का नाम नहीं लूंगा। चलो बढ़िया है, गुड। साथियों आप सभी को पता है, क्या पता है? अरे गधा, यही पता है कि, कि पहले सब पढ़ा चुका है बस, और का पढ़ाया ना, दो क्लास पढ़ाया ना अब तक। एक में आपको किलोमीटर से मीटर, सेंटीमीटर, डेसीमीटर, डेका, हेक्टा ये सब पढ़ाया है। एक में आपको मैंने पढ़ाया ग्राम से किलोग्राम, हेक्टोग्राम, डेसीग्राम, मिलीग्राम, यानी एम जी ओम जी, जिसमें सोना चांदी तोलते हैं, भी सिखाया है ना। तो एक केजी में एक हजार ग्राम होता है, तो एक ग्राम में एक बटा एक हजार केजी होता है। एक बटा एक हजार से इसको क्या करोगे, गुणा करोगे, मतलब सीधा लाइन में कहें तो हजार से भाग करोगे, तो तीन अंक पर दशमलव लगेगा और करेक्ट आंसर is सी, यानी वन फी सही। सेकंड में एक बार में जवाब दीजिए। चलिए, जिनको नहीं आता होगा सब्र करेंगे, तसल्ली करेंगे, थोड़ा सा मैं बताऊंगा, कंसेप्ट बताऊंगा, ये सब होता कैसे है बताऊंगा, रुकना जाना नहीं। चलो, जूही आरू, हाँ कमेंट आपका आ रहा है मिस्टर, बात ना करो कोई भी बाबू, ठीक है ना, नो बातचीत नहीं। चलिए, एक ग्राम में कितना केजी होता है? देखो भैया, कहते हैं ना का कि अगर वो न्यूटन का कोई नियम होता है, पढ़े हो साइंस वाले, कि अगर एक थप्पड़ आप दीवार पे मारोगे ना, जितना दिवालिया के लागे होते तेरे हाथों में लागे। हम्म, थोड़ा सा कम समझ पाए होगे इसको, चलो समझोगे अभी। देखिए वन केजी में होता है कितना, एक हजार ग्राम, ठीक है। तो एक ग्राम में क्या हो जाता है, एक बटा एक हजार के जी, बस यही, ठीक है। समझ गए ना सभी, क्या होता है, एक बटा एक हजार बस, यानी वही क्या आ जाता है उसका भाग हो जाता है बस, ठीक है। समझ गए ना, कोई डाउट नहीं किसी को। चलिए अगला सवाल बताइए, नेक्स्ट। चलें, हो गया। <coughs> आओ भैया चलो देखो इधर है, कॉन्सेप्ट बताऊंगा, बताऊंगा ये कैसे होता है, थोड़ा सा रुक जाओ, तसल्ली करो थोड़ा सा। चलो दो लीटर में कितना एमएल होता है, बहुत अच्छा। इसमें अगर कोई जवाब दिया है, सबसे पहले अगर कोई जवाब दिया है तो उनका नाम मैं जरूर बोलूंगा, और उनका नाम है काजल सिंह, मोहम्मद अरशद, राधा पाल, वेरी गुड। हाँ, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम होता है, ठीक है, सभी पढ़े यहाँ। आइए, ठीक है। तो एक लीटर में होता है एक हजार एम एल। कैसे होता है, क्यों होता है, कब होता है, वो सब बताऊंगा बस एक मिनट में। चलो, तो दो लीटर में हो जाएगा दो हजार M L, so you can say three C is correct answer. Hmm, चौरासी लीटर में कितना एम एल होता है बताइए भाई साहब। एक लीटर में एक हजार M L, one litre equal one thousand M L, so eighty four litre equal eighty four into one thousand. और गुणा करब एकदम आसान है, बिल्कुल हलवा है। देखा कैसे चौरासी का अगर एक हजार में गुणा करे का ना भैया, तो बहुत ही मजेदार है। तीन ठी जीरो लिख ले इसे और एक के गुणा कर दे चौरासी में, चौरासी होएगा बस, खत्म खिलाड़ी। तीन ठी सुनना चाहिए, सी वाला सही है। अब तो तुम तुक्का लगा सकते हो, सब में सी सही हो रहा है। अब ये सवाल ववाल हम आगे फिर करवाएंगे, इसको स्क्रीन देखिए प्यार से एक तरफ से पढ़ लीजिए, मैं कुछ नहीं बोलूंगा इसके बारे में, नहीं। जिनको भी फ्री पढ़ना है मेरे यारों, वो चैनल को सब्सक्राइब करके और क्लास को डेली शेयर किया करें, रेगुलर शेयर करें खूब दबा के।
अगला क्वेश्चन पे चलने के पहले हम आपको कॉन्सेप्ट बताना चाहेंगे। आइए कंसेप्ट पहले मैं बताता हूं, फिर क्वेश्चन होगा बाद में। कुछ लोग मने मन गरिया रहे हैं, एक मार लंबा लंबा फेंक रहा है, पता नहीं कहाँ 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 से आ रहा है, कुछ बुझात ना है ना। देखो दिख रहा है एम एल, हिंदी में लिखा भैया, milli centi deci litre deca hecto kilo. देखो यहां पर एक्चुअली हम लोग कर रहे हैं लिक्विड का जो यूनिट है उसका कन्वर्जन कर रहे हैं, तो हम हर जगह लगाएंगे लास्ट में लीटर, ठीक है। ज्यादा ऊपर चला काका ही। चलो तो मिली के बाद क्या लीटर, मिलीलीटर, सेंटीलीटर, डेसीलीटर और लीटर तो लीटर है, इसके आगे लीटर लीटर नहीं लगाएंगे, ठीक है। डेका लीटर, हेक्टोलीटर एंड ये किलोलीटर। ऐसा जुगाड़ बता दिए अब तो कना गुरु आज की बात कब भुलावा ना, तो चाहे के ना भुला पाऊंगा, ठीक है। भुला ना सकोगे तुम हमें भूल कर भी, ख्यालों में मैं याद आता रहूंगा। देखो कैसे, ये मैं नहीं गा रहा हूं, ये गाएगा। देखो जैसे अधिकांश जो जरूरी चीजें हैं, जैसे हम लोग पानी, दूध, तेल, ये सब जिंदगी में यूज करते हैं, है ना, उनकी माप लीटर में होती है। अगर आप लोग में से कोई मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल खरीदा है दुकान से, तो बॉटल में अगर पीछे पलट के देखोगे ध्यान से, ऐसे तो लिखा रहता है का वन ऐसे यल इक्वल या बराबर कुछ भी उसमें कामा वामा लगा के ग्राम में भी लिखा रहता है। एक लीटर में वहां पर वो एक हजार ग्राम नहीं देते हैं तेल, कोई जानता है क्यों? हम्म देखो ग्राम अलग चीज है, मैंने बताया ना ठोस वस्तुओं का वजन करने के लिए अधिकांशतः ग्राम किलोग्राम ये यूनिट यूज करते हैं, लेकिन लिक्विड को लीटर मिलीलीटर में। ऐसा नहीं है कि जो लिक्विड है उसको लीटर मिलीलीटर में ही माप करते हैं, किलोग्राम में भी करते हैं, लेकिन फिर वहां थोड़ा सा पेच उल्टा पुल्टा हो जाता है, वो बाद में बताऊंगा। जैसे एक लीटर जो पानी का वेट है कुछ अलग हो सकता है, एक लीटर पेट्रोल का वजन कुछ और होगा, एक लीटर सरसों का तेल का वजन कुछ और होगा। क्यों? क्योंकि उसमें डेंसिटी मैटर करती है, घनत्व तो ऐसे बोलते हैं ना। वो सब बाद में बात करेंगे, आगे की बात है, अभी बेसिक बेसिक पहले चलिए ना। हम्म देखो भैया आगे देखो, पहले समझा समझा समझा, अब बात ना कर रखे जिन्हें देखा। तो अधिकांश ये पूछा जाता है कि एक लीटर बराबर एक लीटर नहीं, हाँ ये लिख लो पहले, एक लीटर में कितना एम एल, पहले ही का देखा, वन लीटर में कितना मिलीलीटर बताइए। हम मानते हैं कि हमें कुछ नहीं आता है, तुमको भी कुछ नहीं आता है जिंदगी में, इसको जरूर मान के चलना, कभी ये मत सोचना कि हमें सब आता है, हम तीस मार खाने नहीं। जिंदगी ऐसे चलती है, हमेशा इंसान सीखता है और सिखाता है। एक गधे से भी सीखा जा सकता है। सड़क पे, मंदिर के सामने, रोड पे, कहीं भी उल्टा पुल्टा जगह में एक भिखारी भी बैठा पड़ा है ना, उससे भी आप कुछ ना कुछ सीख सकते हो, उसकी सहन शक्ति से सीख सकते हो। इस सर्दियों में जब आप खिड़की नहीं खोलते हो घर की, वो वहीं एक चद्दर कंबल में या कुछ भी नहीं रहता, पड़ा रहता है पूरा रात। सीख सकते हो ना उससे इतना कि नहीं, सब्र करना, मजबूरी का ना। देखो चलो उस पर बाद में बात करेंगे, कहोगे ये सब फालतू बात है। देखो एक लीटर में एक हजार एम एल होता है, अभी बताया था कैसे होता है। देखो लीटर यहाँ है, पहले इनकी काउंटिंग करो, एक सात है ना ये total, milli centi deci litre deca hecto kilo litre. और ग्राम वाले में करोगे तो मिली सेंटी डेसी ग्राम और डेका हेक्टो किलोग्राम, हर जगह ग्राम ग्राम कर दोगे। अगर आप दूरी के बारे में इसको यूज कर रहे हो यानी डिस्टेंस, तो आप हर जगह मीटर यूज कर दोगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा मिलीमीटर, सेंटीमीटर, डेसीमीटर, फिर मीटर, डेकामीटर, हेक्टोमीटर, किलोमीटर। मतलब ये सातों वही रहेंगे, सिर्फ इधर वाला चेंज होता बस। आइए, हमें लीटर से किसमें चेंज करना भाई साहब, मिलीलीटर में। लीटर वाला नंबर कितना है, फोर है। मिलीलीटर वाला कितना नंबर पे है, वन पे है। इनको घटा ला भैया तीन आवा, कितना आवा, तीन ना। अब एक काम करा, यहाँ वन और तीन आ रहा है तो तीन जीरो बस। रटना नहीं है, कभी रटना की जरूरत नहीं लगेगी, याद करना ही नहीं पड़ेगा, ठीक। चलो आगे, जो ज्यादा यूज होता है। दूसरा वन किलोलीटर, वन किलोलीटर में कितना लीटर बताओ। हम्म देखो बहुत आसान है, किलोलीटर वाला सात नंबर पे है, लीटर वाला चार नंबर पे है, इनमें से घटाओ तो तीन आएगा, यानी एक के बाद में तीन जीरो लगाना है लीटर। कहोगे सब में एक हजार होता है का? नहीं, बताऊंगा अभी, ये सब में ऐसा नहीं होता है। छाप लो फटाफट भैया, छापो। जावेद आपको ब्लॉक किया जाएगा, आपका बहुत जा रहा है, ओवर हो रहा है, कुछ ज्यादा अति हो गया है। काजल आर्या को भी ब्लॉक किया जाएगा परमानेंट। आइए ठीक है, यहां से आपको याद करके चलना है सारी चीजें समझ के। यहां थोड़ा सा उल्टा मैटर देखना।
वन मिलीलीटर में, समझना यहां से, एम एल में कितना लीटर भैया? हाँ, वन मिलीलीटर में कितना लीटर? क्या तुम्हें लगता है कि लीटर को ही मिलीलीटर में बदला जाएगा? नहीं, मिलीलीटर को भी लीटर में बदला जाएगा। हम्म हम्म होता है, होता है, दोनों तरफ, इधर से उधर, इधर से उधर। तो आइए यहां जुगाड़ वाला बात बताता हूं भाई। जुगाड़ वाले में क्या है, हमें एम एल से लीटर में चेंज करना है, तो हमारा एरो इधर को आएगा ऐसे। हाँ? वन से फोर में जा रहे हैं तो वन से फोर घटाओ भैया, माइनस में आएगा ना बबुआ, माइनस का तीन। जब माइनस आएगा इसी कंडीशन में यहां आप वन अपान वन लिखोगे। अभी तक हम वन लिखते थे, जीरो लगा देते थे ऊपर ना, यहां ऐसा नहीं करेंगे। अगर माइनस में गिनती आ रही है, उल्टा घट रहा है तो ऐसे करेंगे, और नीचे उतने जीरो लगाएंगे जितना माइनस है। तो एक एम एल में कितना हो जाएगा, एक बटा एक हजार लीटर। किसी को कोई कंफ्यूजन है तो बता दो मुझे, नहीं ना? आगे बढ़े। रोहित को ब्लॉक कर दिया गया पांच मिनट के लिए। <coughs> रूबी तिवारी जी नमस्ते, गुड्डी यादव, धीरज कुमार, राखी कुमारी, आया समझ में? तो सब भाई समझ गया ना भैया? चलो जिना समझा अब और समझा, ठीक है। तो मैं इसको मिटा रहा हूं, लिखना लिख लो फट से, इसको मिटा रहा हूं। हम्म आइए अब ये बताइए मुझे, ये जो मेन मेन तो आप समझ रहे हो, ये बताइए एक लीटर में कितना किलो लीटर होता है? एक लीटर में कितना किलो लीटर? एक लीटर में कितना किलो लीटर? चलो गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छा। देखो लीटर से किलो लीटर, यहां समझना, लीटर चार नंबर पर है, किलो लीटर सात नंबर पे है। हमें चार में से सात सब्ट्रैक्ट करना है, माइनस तीन आएगा। पहले वन अपान वन लिखोगे, नीचे तीन जीरो लगाओगे, यानी कितना, एक बटा एक हजार किलो लीटर। इसे आप ऐसा भी लिख सकते हो भैया, के एल किलो लीटर। देखो एक मतलब क्या है बताता हूं तुम्हें, समझो ये कैसे होता है।
देखो एक्चुअली बात ये है कि अगर यहाँ चार जीरो है तो एक हम दस घात चार लिख सकी थे, सब एक पता है? हाँ समझना फिर। अब घातांक का एक नियम होता है, अगर आपने पढ़ा हो बचपन में जिंदगी में कभी ऐसे वाला पढ़े हो, ऐसे होता है। अगर ये घात प्लस में है बटे में चली जाती है तो माइनस में उसे हम लिख सकते हैं, और अगर वो माइनस में है बटे में जाती है तो प्लस में हो जाती है, बस इतना सा, ठीक है। प्रतीक्षा रिछारिया जी, बहुत अच्छा बात है कि आप पहली बार क्लास में आई हो, वेरी गुड, बहुत अच्छा, बहुत बहुत ढेर सारा स्वागत है आपका। यशवंत गोस्वामी, आकाश सिंह, हाँ आया है सब भाई, चलो ये समझ में आया। तो इस तरीके से आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, इसी में से ही सीखते हैं, कुछ इसमें नया नहीं है यार। सभी समझ में आएगा ना भैया, पक्का एकदम, झूठ ना बोला बिल्कुल भी, झूठ बोले कौआ काटे और काले कौए से डरी हो। हाँ चलो अब आगे बढ़े, ठीक है भैया, चलो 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 भाई, चलो चलो चलो। तो ये मिलीलीटर से लीटर में, लीटर से मिलीलीटर में, लीटर से किलोलीटर, किलोलीटर से लीटर, यही पढ़ा अब तक, क्योंकि ये फेमस है, चर्चित है। ऐसे लोग भी हैं जो चर्चा में नहीं रहते हैं, जैसे इधर देखो गांव के बड़े बुजुर्ग, ये कम चर्चित रहते हैं, इनका यूज भी बहुत कम ही होता है। एक लीटर में कितना डेका लीटर बताओ, बताइए, एक लीटर में कितना डेका लीटर, समझना सभी को समझ में आ रहा है ना? हम्म, एक लीटर में कितना डेका लीटर? चलो भैया आओ। तो एक लीटर चार नंबर पर है, समझना, डेका लीटर पांच नंबर पर है, लीटर फिर डेका में जा रहे हैं, मतलब चार से पांच में जा रहे हैं, माइनस वन आ रहा है, माइनस वन आ रहा है तो मैंने बताया अगर माइनस में आएगा तो भाई साहब यहाँ वन अपान वन लिखोगे तुम, और एक है कब आ रहा है माइनस में ना, तो एक का जीरो लगाओगे, तो एक लीटर में एक बटा दस डेका लीटर, या you can say इतना इक्वल इतना, ये माइनस वन, ऐसे भी आप लिख सकते हो, दोनों बात एक है।
मीरा गुप्ता समझ में आ रहा है? और राखी कुमारी, अपना टोला इनका नाम है, आ रहा है? तो ये हो गया खत्म खिलाड़ी। अब मुझे लगता है कि यार आप लोग सीख भी गए होंगे ना, पक्का सीख गए। इसको मुझे फिर लिखना पड़ेगा पूरा, इसलिए मैं काम करता हूँ, पता है क्या मैं काम करता हूँ, इनको सबको मिटा देता हूँ। स्क्रीनशॉट ले लो आप सभी, स्क्रीनशॉट ले लो, इनको मिटा देता हूँ। अब चलो मुझे ये बताओ आप सभी फटाफट, एक फेंटीलीटर में बताइए, एक फेंटीलीटर में कितना मिलीलीटर बताओ, एक फेंटीलीटर में कितना मिलीलीटर बताइए, जवाब दीजिए। जीतू कॉमेडी कलेक्शन जी नमस्ते, और कैसे हैं जी आप? सब बढ़िया चल रहा है, जिंदगी ढर्रे पे चल रही ना। हम्म आइए ठीक है, एक फेंटीलीटर में कितना एम एल मिलीलीटर? चलो भैया आ गए, फेंटीलीटर से मिलीलीटर में कन्वर्ट करना है। सो मैं सही जा रहा हूं? हम्म, दो से एक में जा रहा हूं भैया, माइनस में नहीं आएगा, <coughs> जीरो भी नहीं आएगा, वन आएगा। तो वन के बाद क्या है, जितना यहां गिनती आती है उतना जीरो लगाते हैं। एक फेंटीलीटर में दस एम एल मिलीलीटर, ठीक है। सुनीता गुप्ता बहुत अच्छा, कोनो दिक्कत ना केहू के नहीं। तो ये बताओ एक और सवाल कि एक डेफी लीटर, डेफी लीटर में कितना लीटर, जल्दी करिए। ठीक है, गुड है, बहुत है, अच्छा है। डेफी लीटर तीन पर है और लीटर जो है वो चार पर है, तो भैया तीन से चार घटाओगे बाबू माइनस का एक आएगा, माइनस में आ रहा है तो वही पुरानी कहानी फिर से करोगे जो अब तक करते करते आप बुढ़ाने हो। वन अपान वन लिखोगे, और चूंकि डेफी से लीटर में जा रहा है, एक ही अंतराल है तो एक जीरो, तो वन डेफी लीटर बराबर आप कह सकते हो टेन का पावर माइनस का वन।
एक चीज याद रखना जी, इसको ऐसे ही लिखना शुद्ध है और ऐसे लिखना ये थोड़ा कम सही है। क्यों? क्योंकि जब एक से अधिक गिनती हो, जैसे मान लो तेईस, अगर घात दो लगाया तो ये हो सकता है पॉसिबल कि दो पे घात ना हो, सिर्फ तीन पे ही हो। लेकिन अगर इनको एक ब्रैकेट में बंद करके ऐसे लगाओगे तो किसी की औकात नहीं कि वो कह दे कि ये घात सिर्फ तीन पे है, क्योंकि वो बाप की बकौती हो गई, क्या बोलते हैं, तो दोनों को मिलेगा। पंकज मिश्रा, जाहिद अंसारी, सबका कमेंट आ रहा है और कॉल पर रिस्पांस नहीं मिल रहा है। इस समय हमारे टेलीकॉलर थोड़ा सा थके हुए चल रहे हैं, मिलेगा, जल्दी मिलेगा। आइए चलिए सवाल करते हैं, छोड़िए वो सब लफड़ा। फाइव में जवाब दीजिए। Five A, five B, five C, क्या कहते हो आप बताओ, चलो बताइए। बढ़िया, किसी को कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, सब समझ में आ रहा है तो आगे बढ़ सकते हैं हम लोग, अगर आपकी आज्ञा है तो। ठीक है, कह रहा कि सात हजार एम एल में कितना लीटर होगा, तो बहुत अच्छा है भैया ये सवाल। पहले तो हम ये जाने कि एक लीटर में कितना एम एल होगा, ये तो सबको पता है। एक लीटर में एक हजार M L, so one M L equal one upon one thousand litre. हाँ तो भैया हो सात हजार एम एल है, यहाँ लिखवा इसे चूंकि one M L equal one upon thousand litre, so seven thousand M L equal seven thousand into one upon one thousand M L. हाँ एम एल का है को यार, लीटर में बदल रहे हैं भाई साहब, लीटर रहेगा लास्ट में, लीटर। तीन जीरो से तीन जीरो निपट गया तो सात लीटर आएगा। ये तरीका था लंबा वाला जो बताया, बाकी आंसर वैसे लिख सकते हो तुम। आशीष कुमार, रोशनी लोधी, गुड्डू, सोनम दुबे, सुधीर सोनी। सुधीर जी पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, नाम बोलना है तो राम राम, चलिए अपना घर में कुछ काम धाम देखिए। यहाँ हम वो करने नहीं आए नाम बोलने, माइक लेके, हाँ भाई फलाने की तरफ से एक सौ एक रुपए का दान दिया गया है, भगवान इनको सुख शांति प्रदान करें, ये नहीं हो रहा है यहाँ पे। चलो आंसर बताओगे पहले तो बोलेंगे, सिर्फ आंसर बताओगे तो बस हो गया ये, बढ़िया। तो सिक्स नंबर में जवाब दीजिए, सिक्स नंबर में जवाब दीजिए। अगर आपको लगता है कि चालीस हजार में चालीस लीटर होता है तो आप कमेंट करेंगे सिक्स बी। अगर आपको लगता है नहीं ये बहुत ज्यादा हो जा रहा है तो चार लीटर होता है तो आप लिख दो सिक्स ए। बाकी और ज्यादा लग रहा है तो उधरे वाला देखो। चलो किसी को कोनो दिक्कत? हम्म, देखिए आप लोग क्लास को लाइक शेयर नहीं कर रहे हैं, मजा आ नहीं रही है। हम एक नया बैच फिर से ले आएंगे, फिर ये बैच और पीछे चला जाएगा, इसलिए आप खूब दबा के शेयर करिए। निवेदन है आप लोगों से, रिक्वेस्ट है, अगर आपके घर में दो मोबाइल फोन है, दोनों में रिचार्ज है, तो आप वीडियो को दोनों में चलाएं, भले एक में पढ़ें, निवेदन है। आपके घर में भैया भाभी मम्मी अंकल आंटी दादा दादी किसी का मोबाइल है जो रात में इंटरनेट बचा है यूज नहीं करता है, तो उसमें भी चला दिया करें, भले आप ना पढ़ें, सब्सक्राइब कर दें और चला दें, लाइक कर दें, जिससे संख्या बढ़ेगी। क्योंकि इस महंगाई में, इस दौर में कोई फ्री में कुछ करता नहीं है। मैं फ्री में कोशिश कर रहा हूँ, इस कोशिश को हारने मत देना आप। हम्म, बस इतना करना है आपको। और हाँ, math में अगर आपको बड़ी शर्म लग रही ना, ये गुप्त रोग जैसे महसूस हो रही ना, तो वो हम दूर करते हैं बिल्कुल चुप के तरीके से, कोई जान नहीं पाता है। आपको सिर्फ चुप्पे से आके मोबाइल में पढ़ना है, जैसे तुम चुप्पे चुप्पे मोबाइल में देखते हो, कोई जानता नहीं क्या देख रहे हो, किससे चैट कर रहे हो, किससे बतिया रहे हो, वैसे चुप्पे चुप्पे math पढ़ लो, कोई नहीं जान पाएगा। चलो देखो, एम एल से लीटर में कन्वर्ट करना है, चूंकि हमें पता है वन एम एल इक्वल होता है one upon one thousand litre, ठीक है, तो इसलिए क्या होगा, चालीस हजार जो एम एल है, एक भैया भाग के देबा एक हजार से, तो तीन जीरो से तीन निपट जाए, बराबर आ जाए चालीस लीटर। शुद्ध आंसर यही है, ऑप्शन नंबर बी सही है।
बढ़िया। चलिए आठ नंबर जवाब दीजिए, सात नंबर क्वेश्चन यहाँ कहीं नहीं है, वो गया ससुरारी अभी। आठ नंबर बताओ। गुलशन निषाद, आवाज आ रही है आपकी, मीन्स कमेंट आ रहा है। हम्म, बढ़िया है, गुड है, बहुत अच्छा है। <clears throat> चल भैया आ गया सब जने, चलो भले आया। तीन लीटर और बीस एम एल, ये थोड़ा अलग तरीका का है, इसमें लीटर और एम एल दोनों है और फाइनली आपको एम एल में कन्वर्ट करना है। तो पहले दुइयो पार्ट अलग अलग कर लेंगे। तीन लीटर, एल मतलब लीटर, कुछ और मत समझना, बीस एम एल। भैया देखो टोटल हमें एम एल में ले जाना है, मिली लीटर में। तो हमें पता है एक लीटर में एक हजार एम एल, तो तीन लीटर में तीन हजार एम एल और प्लस ये बीस एम एल। तीन हजार में बीस जोड़ दोगे भैया हो तो आ जाएगा तीन हजार बीस एम एल। और सो द ऑप्शन नंबर कहाँ गया भाई, ये सी वाला, आठ में सी सही। जिनको जाना है चुप्पे से खिसक लो, कमेंट ना करो हम जा रहे हैं हम जा रहे हैं। अरे जाना, कौन पकड़ा है तुम्हें, जा, नहीं पढ़ना, बर्बाद कर ले अपनी जिंदगी, जाके कच्चा बादाम देखो। और आज हमारे एक साथी बजा रहे थे गाना, वो कौन सा, बुलेट पे चीजा, क्या बुलेट पे जीजा, जानते होगे तुम लोग, सुने होगे ना। अरे हम लोग जा रहे थे कहीं बारात, तो वहाँ पे बड़ी पसंद का था उनका, तो बजा दिए। हमने कहा यार गजब का चीज़ बजाया तुमने, तो मैंने तो पहली बार सुना है, देखना चाहिए इसे तो कैसा है। तो जाके वो सब देखो, उसमें सब में मजा आएगा, ये मजा थोड़ी आ रहा है, ये तो वैसे दिमाग का दही बनाते हैं हम। चलो आगे बढ़े। अच्छी चीजें कभी अच्छी लगती नहीं है, और जो अच्छी लगती हैं अक्सर वो अच्छी होती नहीं है। तो इस बात को समझो, जिंदगी यही है। तो नाइन नंबर में जवाब दीजिए, एनीवन कोई बताएगा? Nine A, nine B, nine C क्या आएगा बताइए, जवाब दीजिए। अभिषेक कुमार, मैं सामने से हट जाता हूं, ऐसे ऐसे डोलता रहता हूं जैसे आपको लगे कि यहाँ दिख रहा है पूरा। चलो, आस्था डेंटल क्लिनिक आ गए हैं डॉक्टर साहब आप। चलिए तो ठीक है, ये लीटर है, इसको एमएल में चेंज करना है, कन्वर्ट करना है। तो एक हज़ार से भाग करोगे, एक हज़ार से भाग करोगे, चार गिनती है, तीन गिनती पे दशमलव लगेगा, two point five four zero इसका आंसर आएगा। तो सी वाला सही है, नौ में सी सही है भैया। कौन सा? नौ में सी नंबर लिखा।
दस नंबर में जवाब दीजिए फटाफट। चलिए टेन नंबर में जवाब दीजिए। पंकज मिश्रा, कृष्णा यादव, ठाकुर ऋषि चौहान, अरविंद यादव, आस्था डेंटल क्लिनिक जी, बहुत बहुत ढेर सारा दिल से धन्यवाद। मतलब बचा हुआ सारा धन्यवाद आप ही को दे दिया मैंने। अब चलो पढ़ लो। ये केएल है, केएल मतलब कल्लू राम नहीं, किलो लीटर, जहां तक हमें पता है क्या मतलब ये है किलो लीटर, ठीक है। जैसे एक लीटर में एक हजार एम एल होता है, वैसे एक किलो लीटर में एक लीटर होता है। अभी पढ़ाया था, दिखाया था ना, दिखाया था, ठीक है। हमें चेंज चूंकि लीटर में करना है तो तीन किलो लीटर में तीन हजार लीटर हो जाएगा और तीन हजार में तीन सौ जोड़ दोगे तो तीन हजार तीन सौ लीटर होगा आंसर। एक कोट सही नहीं है का यार? तीन हजार तीन सौ आंसर सही होगा। एक ऑप्शन नहीं सही है, सगरो गलत है। तीन हजार प्लस का तीन सौ तो हो ही जाए भैया तैतीस सौ एम एल। एको नहीं सही है। चलो <coughs> ग्यारह नंबर में बताओ, एक किलो लीटर में कितना लीटर होता है? जवाब दीजिए। बहुत अच्छा, अभी अभी बताया जस्ट वन थाउजेंड लीटर, एक हजार लीटर। चलिए फटाफट इसको छापिए। ये बैच यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री होगी अगर आप इसको लाइक और शेयर करेंगे। अगर नहीं करेंगे तो इसमें तेरह घंटा मेरा कुछ नहीं जाता और मैं एक नया बैच चलाता और फिर पूरा मामला पलट जाता, समझ रहे हो? फिर ये कहोगे कि काहे को बंद हो गई वाली बैच, काहे को बंद हो गई, क्योंकि तुम पढ़ना चाहते नहीं हो, रात में तुम कुछ और करना चाहते हो, दिन में डाउनलोड करना चाहते हो वीडियो, जो हम होने नहीं देते हैं। तो लाइव आओ रात नौ बजे से और लाइक शेयर करिए फटाफट। चलिए आगे बढ़े। तो सभी को इतना समझ में आ गया तो एक बार बोलो हाँ यस, सब बढ़िया है। हम्म बढ़िया है, आया सभी को समझ में कि नहीं? टाइम मुझे लगता हो चुका है, आज टाइम ओवर हो चुका है। इसके पहले जो पढ़े हैं उसमें जवाब दे दीजिए। सोना चांदी वाला चलिए सवाल है ये, ये बताओ सभी भैया।
कि अगर हमारे पास 10 ग्राम चांदी है, 10 ग्राम, हाँ, और हम उसका एमजी में कन्वर्ट करें तो कितना एमजी होगा मिलीग्राम में, बताइए। हाँ? सोना चांदी और अन्य बहुत ही महंगी जो धातुएं हैं उनको मिलीग्राम में ही चेंज करते हैं नॉर्मली, मतलब कन्वर्ट करते हैं, यानी उसी में उसकी तौल माप करते हैं, क्योंकि कोई ग्राम या किलो में नहीं खरीदता है। आपने सुना कि कोई 2 किलो सोना की अंगूठी बनवाया? नहीं, और ग्राम के नीचे भी जाते हैं लोग, पता नहीं क्या क्या होता है उसमें तौलते हैं। ठीक है, पुनीता यादव बहुत अच्छा, सौरभ, गुलशन, रूबी तिवारी बहुत अच्छा। चल भैया, तो एक <coughs> यहाँ पे देखना, ग्राम मिली सेंटी डेफी ग्राम बताया था ना, फिर डेका हेक्टो किलोग्राम बताया था। कोई कह रहा है 1000, कोई कह रहा है 2000, कोई कुछ कह रहा है, कहते रहो ना। मिली सेंटी डेफी ग्राम डेका हेक्टो किलोग्राम, ठीक है। तो हमें क्या करना है, ग्राम मिली सेंटी डेफी ग्राम, हिया पे जाना है, हिया ऊपर। भाई साहब 1000 होगा हो का, एक में 1000 होता है, 10 है ये तो 10 गुणे 1000, एक ग्राम में 1000 मिलीग्राम, तो 10 में क्या होगा, 10 से गुणा करोगे इसमें, 10 से किसमें, 1000 में, तो 10,000 होगा एमजी। कितना, 10,000 एमजी। ये बताइए कि अस्सी से 90 के बीच में कितनी संख्याएं अभाज्य होती हैं? चलो जवाब दीजिए। अस्सी से 90 के बीच में कितनी संख्याएं अभाज्य होती हैं? जल्दी करें, जल्दबाजी नहीं, बताइए कौन कौन सी हैं वो संख्याएं, वो बताओ। अस्सी से 90 के बीच में अभाज्य संख्याएं बताओ। जैसे 80 अभाज्य है क्या, बताओ। दिखाता है वो सबाई दिखाता है पक्का। चला फिर बता दिया फिर एकदम पे। अस्सी से 90 के बीच में सबही की अभाज्य संख्या बताइए, बताइए। बहुत अच्छा। एक के आठ, अरविंद, कृष्णा, सोनम, बढ़िया है।
भूल गया सब कुछ, याद नहीं अब कुछ, बस वही एक बात जो है मुझे याद, मैं तुम्हें बताऊंगा नहीं, बाद में बताऊंगा। चलो, तो इसमें जो अभाज्य संख्याएं हैं वो मुझे जहां तक लगता है वो 83 है और 89 है, और कोनो अभाज्य नहीं है, सब भाज्य हैं, है ना। सोनम दुबे जी बिल्कुल सही, वेरी गुड। शालिनी यादव, पुनीता यादव, पुनीता गलत है आपका, क्लास में रोज आओ ना, कभी कभी नहीं, कभी कभी नहीं, कभी कभी मेरी जिंदगी में ख्याल आता है, जिंदगी में नहीं मन में, और बाकी बीच में कहाँ जाता है वो, जहां जाता है उसको पकड़ के लेके आओ। देखिए थोड़ा सा मैं क्लियर करूंगा, ऐसी संख्याएं अभाज्य होती हैं जिनका फैक्टर यानी गुणनखंड सिर्फ वन हो और वो खुद हो, बाकी और कोई ना हो। एक वो हो या तो वन हो, बाकी कोई ना हो। जैसे किसी ने अगर बहुत अच्छी करोड़ों की संपत्ति बना रखा है तो उसका उत्तराधिकारी, उसका मालिक या तो वो खुद होता है या तो उसका बेटवा होता है, बाकी कोई और नहीं होता है। अभी मत कहना एक से अधिक लड़के हैं तो क्या करेंगे, नहीं चलो चलना मत पूछा करो। चलो तो 81 जो है वो अभाज्य नहीं है क्योंकि इसका फैक्टर वन है, तीन है, सत्ताईस है, इक्यासी है। सतासी भी अभाज्य नहीं है क्योंकि इसका फैक्टर वन है, तीन है, उनतीस है, सतासी है। यही कारण है कि ये अभाज्य नहीं है जो लोग बता देते हैं इनको अभाज्य चट्टे पट्ट में, ठीक है। रोहित कुमार चुपचाप पढ़ाई कर लो, नहीं तुम्हें परमानेंट ब्लॉक कर देंगे, समझ रहे हो। पढ़ना तो तुम्हें है नहीं, मुझे लगता नहीं पढ़ना है, काहे को मेरा दिमाग का बचा हुआ भी खत्म कर रहे हो। हाँ? ये आएगा क्लास में या तो सबसे बात करेगा, एक बार बोल दिया आप sorry sir, sorry sir, sorry, मतलब जब तक पढ़ाऊंगा तब तक पढ़ना नहीं, सवाल एक को नहीं करना, उत्तर एक को नहीं बताना। क्या ही कहूँ, इनके माँ बाप ने जो गलती किया उसे सब भोग रहे हैं। आगे बढ़े, कोई दिक्कत?
आज पढ़ेंगे सजातीय विजातीय पद। क्या पढ़ेंगे? लाइक एंड अनलाइक टर्म्स, ठीक है। बीज ganit यानी अलजेब्रा बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करेंगे। क्लास नंबर आपका वही है, आगे नंबर जो भी चल रही थी उसके आगे कौन सा? 24 नंबर, 24 नंबर है विंटर बैच। सिंपल नंबर तो आप सबको पता होगा, जोड़ना घटाना गुणा भाग। हम्म, कुछ नया देखेंगे आज। ये चर पद किसे कहते हैं समझिएगा, जिसे इंग्लिश में वेरिएबल बोलते हैं। अलजेब्रा बिल्कुल स्टार्टिंग से है, कुछ थोड़ी सी आवाज जो है या सिस्टम आज थोड़ा लैग कर रहा है तो आप लोगों को थोड़ा सा सहयोग करना होगा।
तो मेरी आवाज आ रही है तो आगे बढ़े। एक प्रकार से अब ये क्लास शुरू हो रही है। साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVR Study में। हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन एक बार सिर्फ एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना। और ये आपका जो है क्लास नंबर 24 होगा विंटर बैच का। आज आप पढ़ेंगे अलजेब्रा। मेरी आवाज आ गई तो एक बार सभी हाँ बोल दें फटाफट। अलजेब्रा बिल्कुल जीरो से पढ़ेंगे प्यारे बच्चों, एकदम शून्य से। मतलब ये समझ लीजिए कि जिनको ganit में कुछ भी नहीं आता है उनके लिए अलजेब्रा बिल्कुल आज स्टार्ट होगा, ठीक है, एकदम शुरू होगा आज से। 24 नंबर है ये विंटर बैच, थंबनेल चेंज हो चुका है। जैसे यक्स में यक्स जोड़ें तो क्या होगा, आज यही सारी कहानी होने वाली है। आइए टॉपिक क्या होंगे, चर व अचर पद, जिन्हें इंग्लिश में वेरिएबल एंड कांस्टेंट बोलते हैं। सजातीय विजातीय पद पढ़ेंगे, light and like and unlike terms, और बीजगणितीय व्यंजक, अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, ये इतनी चीजें इसमें हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। चर पद किसे कहते हैं प्यारे बच्चों, बहुत ध्यान से देखना एकदम। चर पद किसे कहते हैं? दिव्यांशी कमेंट आ रहा है, काजल सिंह, नैना यादव, रितेश कुमार, अभय कुमार, अक्षय, सौरभ, लौकुश, साक्षी यादव, माही, जूही आरू, सनी कुशवाहा। आओ चलो बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। वेरिएबल यानी चर पद, यहाँ पर जो लिखा गया है ये तो एक अलग चीज है, हम आपको प्रैक्टिकली दिखाएंगे। कह रहा है कि जिसका मान जरूरत या आवश्यकताओं के अनुसार बदलता रहता है उसे हम चर पद कहते हैं, जिसे हम लोग अपने दैनिक जीवन में मतलब यार कहते हैं। अपनी जरूरत के अनुसार बदल जाए जो है ना, वही क्या कहते हैं उसको, चर पद कहते हैं। चर को किसी भी अक्षर से प्रदर्शित किया जा सकता है, जैसे कि हम किसी संख्या की जगह एक्स वाई जेड या ए बी सी आदि लिख सकते हैं, ठीक है। इसे हम मोटी मोटी भाषा में अगर आपको साफ साफ बोलें तो जो चर पद होते हैं साथियों वो ए से लेकर के जेड तक होते हैं, ठीक है। इनके गुण पर गुण की तरह आप यूज कर सकते हो कि चरों की कुल संख्या 26 होती है। कितनी? 26 होती है, ठीक है।
राजेश समझ में आ रहा है? अमन सभी को आ रहा है? आशीष, PVR Study ऐप में आज से एक नया बैच आया है, न्यू बैच आया है, उसमें ज्योमेट्री, अलजेब्रा, अर्थमेटिक्स सब पढ़ाया जाएगा। चलो देखो आगे, चर पद समझ गए सभी कि नहीं? तो कोई भी जो भी वेरिएबल है सभी चर पद है। जैसे ए लिखा ये क्या चर पद है, सी लिखा ये चर पद है, एफ लिखा ये क्या है चर पद है, एच ये भी चर पद है, I T V Z Y, कोई भी लेटर जो ए से जेड तक आप जानते हो सभी क्या है चर पद, जिन्हें इंग्लिश में वेरिएबल बोलते हैं। ये जरूरत के अनुसार चेंज हो जाते हैं, हम्म, इनके मान फिक्स नहीं होते हैं, इनके मान सिचुएशन पे डिपेंड करते हैं। देखिए कैसे, जैसे x इक्वल तीन वाई धन पांच, यहां पर x का मान साथी मेरे वो स्वतंत्र नहीं है, मतलब चेंज हो जाएगा, ये y पे डिपेंड करता है। कुछ समझा कि नहीं? पांच नहीं बदलेगा कभी, मरते दम तक नहीं बदलेगा, ये बिल्कुल ईमानदार है, वफादार है, कुत्ते से भी ज्यादा वफादार है। बट ये दो के बाद है एक्स और वाई, इनके मान चेंज हो सकते हैं, चेंज हो सकते हैं। अगर आप y का मान दो रखते हैं तो तीन दूना छह पांच ग्यारह हो जाएगा। समझना यहाँ पे क्या हो गया, ग्यारह। आगे देखना, देखना इसको, देखा ना, ठीक है, ये ग्यारह आया। अब हम y का मान पांच रखते हैं, मान लो चलो चार रखते हैं, y का मान चार, तीन चौक बारह, पांच सत्रह, देखो सत्रह आया, बदला ना, y का मान चेंज तो x का मान, सॉरी y का मान चेंज तो x का मान चेंज। ये डिफाइंड नहीं है, मतलब फिक्स नहीं होता एक प्रकार से, चेंज होता रहता है। वेरिएबल, वेरी मतलब अलग अलग, एबल मतलब उपलब्ध, यानी अलग अलग या फिर डिफरेंट डिफरेंस होने के लिए उपलब्ध, ऐसा बोल सकते हो, है ना। ऐसा नहीं है सिर्फ यक्स और वाई की ही कहानी है इसमें। अगर इसमें हम यक्स का मान रख दे मान लो सात, तो y का मान भी चेंज होगा बबुआ। ऐसे सात माइनस पांच बराबर तीन वाई, घटाओगे कितना आएगा दो, तीन वाई ना। y का मान निकालोगे सबको पता होगा दो बटा तीन आएगा। अगर हम यक्स का मान नौ रखेंगे, क्या रखेंगे नौ, तो इसका मान कुछ और आएगा। घटा के देखो, नौ में से तीन गया पांच, सॉरी नौ में से पांच गया चार, दो बटा दो दो आएगा। अगर y का मान नौ रखेंगे तो, सॉरी यक्स का मान यार, यक्स का मान नौ रखेंगे तो y का मान दो आएगा।
लेकिन क्या पांच कहीं चेंज हो रहा है? नहीं, पांच बिल्कुल जी जान से लगा है, वो वैसे ही जुड़ रहा है, घट रहा है, हिसाब कर रहा है जैसे पहले वाले क्वेश्चन में किया था। ये क्या है? कांस्टेंट है, ये निश्चित होता, फिक्स होता है, ये कभी बदलता नहीं। समझ रहे हो ना? इसमें कोई अपडेट नहीं आती। ऐसे समझो टेक्नोलॉजी के जमाने में जैसे आपके फोन में ऐप होगा, PVR Study का ऐप है, यूट्यूब है या इंस्टाग्राम, फेसबुक, जो भी, उनकी अपडेट आती है, पता है? अपडेट कर लेते हैं तो वो चेंज हो जाता है, थोड़ा बहुत उनके फंक्शन चेंज हो जाते हैं। हुँ? लेकिन आपके फोन के ऊपर की कोई अपडेट आती कभी कि बदल जाए, कलर अलग हो जाए? नहीं आती ना, क्योंकि अपडेटेबल नहीं है ये। ये क्या कांस्टेंट है। लेकिन ऐप जो है वो वेरिएबल है, वो चेंज हो सकता है, कलर चेंज हो सकता है, उसका फंक्शन चेंज हो सकता है, वगैरह वगैरह। क्लास सिर्फ उनके लिए जो ganit सीखना चाहते हैं, जो नहीं सीखना चाहते हैं या कुछ और, उनके लिए कोई मतलब नहीं है। वेरिएबल को इंग्लिश में, सॉरी, चर पद को इंग्लिश में वेरिएबल बोलते हैं। यहाँ पे लिखा है, यहाँ भी लिखा है, यही वहां परिभाषा भी लिखा है। बीजीय व्यंजक के विभिन्न घटक होते हैं। आइए किसी भी बीजगणितीय अभिव्यक्ति के चर चर स्थित गुणांक की अवधारणा को समझने के लिए नीचे दी गई छवि पर नजर डालें। छवि में पहले डाला दिया नजर, चलो आइए। अब बात होती है कि चर कितने प्रकार के होते हैं। चर दो प्रकार के होते हैं, डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट। मैं इसको आपकी लाइफ से जोड़ के बताऊंगा, बस थोड़ा सा तसल्ली रखना, बिल्कुल टेंशन मत लेना। हम्म ठीक है भैया, मैं आपको बताऊंगा बिल्कुल लाइफ से जोड़ करके। अभिषेक राजपूत समझ में आ रहा है? धीरज कुमार, सचिन, सबको आ रहा ना भैया? चलो देखो, चर स्वतंत्र और परतंत्र दोनों प्रकार के होते हैं। स्वतंत्रता दिवस आपने सुना होगा, मतलब जिसे बोलते हैं ना आजादी का दिवस, सुने हो ना? उसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में? इंडिपेंडेंट डे। इंडिपेंडेंट मतलब स्वतंत्र और डिपेंडेंट मतलब परतंत्र। डिपेंडेंट मतलब जैसे मान लीजिए हम किसी पे डिपेंड हैं, हुँ? अक्सर आजकल पूरी दुनिया डिपेंड होती है। अक्सर उन प्रेमी प्रेमिकाओं को देख लीजिए, हस्बैंड वाइफ को देख लीजिए, वो एक दूसरे पे डिपेंड कैसे होते हैं। हुँ? अगर किसी का आपका बहुत बड़ा लगाव है, अच्छा वाला मोह है, तो वो जब चाहेगा तब आप खुशी होंगे, जब चाहेगा तब आप रोएंगे। जब आप वो चाहेगा आपका मूड सही रहेगा, जब वो चाहेगा आपका मूड गड़बड़ रहेगा। अधिकतर लोगों की जिंदगी ऐसे ही चल रही है, वो खुद पे डिपेंड है ही नहीं। हम्म समझ रहे हो कि नहीं? दोस्त को बोला, अपने फ्रेंड को बोला, अपने बेटे बेटियों को बोला ऐसा करो वैसा, वो कर रहे हैं तो वो खुश है, नहीं किया तो नाराज हो गए, उनका खोपड़ी खराब हो गई। डिपेंड है अगले पे ना, पूरा कंट्रोल अगले के पास रहता है। आजकल यही होता है, आशिकों में भी ऐसे ही होता है, कहना ना माना तो गड़बड़, खोपड़ी खराब। हम्म आइए उसको बारे में बाद में बात करते हैं, पहले आपको मैथ में इसमें समझाएं तो, लेकिन है उससे संबंधित ही, इसलिए मैं बता रहा हूं जिसे आप भूले ना। देखिए स्वतंत्र चर क्या होता है? ऐसा चर।
जो किसी पर डिपेंड ना हो। जैसे देखिए यहाँ पर क्या है, y, y है ना। अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पे जो y है उसका मान अगर हम कुछ रखें तो x ऑटोमेटिक बदल जाएगा, यानी यहाँ पर जो x है वो y पर टोटली डिपेंड है। जैसे देखना, अगर y की जगह पर दो रखते हैं, तीन दूना छह और सात तेरह, थर्टीन आया ना। आगे देखना, अगर हम y की जगह पर पांच रखते हैं, पंद्रह सात कितना हो जाएगा, बाईस। देखिए y का मान अलग अलग रखने पर x के मान अलग अलग आए, यानी जो x का मान है वो क्या है, वो टोटली डिपेंड है किस पे, y पर, परतंत्र चर है वो। X क्या है, परतंत्र चर है, y क्या है, स्वतंत्र चर है। समझ रहे हो कि नहीं? यहाँ पे आप डायरेक्टली ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। सुनील कुमार, रूबी तिवारी, चुंकी, इनका नाम है चुंकी चौहान। चलें आगे, ये सभी को समझ में आया ना? तो स्वतंत्र चर और परतंत्र चर समझ गए ना? यानी यक्स कुछ नहीं कर रहा है, y का मान चेंज हो रहा है, यक्स चेंज हो जा रहा है। अधिकतर लोग मेरी बात से रिलेट कर सही, बढ़िया यार, बड़ा नौटंकी है भाई आज। ये डिस्चार्ज हो गया सिस्टम, ईयर जो लगाते हैं कान में, ये जो लिया हूं इसका एक नखड़ा है कि ये दोनों आपस में जाके मिल जाते हैं, बंद हो जाते हैं। ये जाके सट गया था एक में, इसीलिए बंद हो गया था। बेटा तुमको मैं कहाँ रखूं?
तुमको मैं ऐसी जगह रखूंगा कि तुम बंद नहीं हो पाओगे आज। चलो बढ़िया है, आगे बढ़े, ठीक है। हाँ तो हम क्या बता रहे थे कि ऐसे आप लोग में से भी अधिकांश लोग एक दूसरे पर डिपेंड होते हैं। अगले को जो कुछ कहते हैं अगर वो नहीं मानता, नहीं बदलता, तो हम डिस्टर्ब हो जाते हैं, हम नाराज हो जाते हैं, हम दुखी हो जाते हैं। यहाँ तक कि लोग सुसाइड तक कर लेते हैं रिलेशन में, देखे होगे ना, बहुत बुरे बुरे कदम उठा लेते हैं। वो टोटली अगले पर डिपेंड होते हैं। अगला अगर अच्छा करेगा तो हम खुश रहेंगे, अगला गड़बड़ करेगा हम नाराज हो जाएंगे, हम दुखी हो जाएंगे, हमारा दिल टूट जाएगा। ऐसा नहीं होना चाहिए, खुद पे डिपेंड होइए, खुद को पूर्ण रूप से समझिए। ये समझ गए ना, डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट चर। तो टेलीग्राम पर अगर आपने हमें ज्वाइन नहीं किया भैया तो कर लीजिए फटाफट। आज की क्लास काफी डिस्टर्ब हो रही है क्योंकि माइक्रोफोन थोड़ा गड़बड़ है, मिस्टेक उसमें चल रही कुछ। आइए अब करते हैं चर अचर के सवाल। चर अचर अगर आप समझ गए हैं तो अब चर अचर के कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है। समझना है यहाँ पे, पहचानना है बस और कुछ नहीं करना है। जैसे ये पहला क्वेश्चन है, दिख रहा है कि नहीं यहाँ पे देख लो। मुझे प्रश्न संख्या एक में बताओ आप लोग कि चर पद क्या है, बताइए। प्रश्न संख्या वन में चर पद बताइए। चलिए बहुत अच्छा है। A equal seven B plus six है मेरे भाई, वेरिएबल बताओ फटाफट। चलो एकता उपाध्याय, साक्षी,
A equal seven B plus six है मेरे भाई।
बहुत जल्दी करें फटाफट। भूपेश चतुर्वेदी बहुत अच्छा, सेवन बी, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। चल भाई आगे बढ़े, मस्त है सब, ठीक है। इसमें अगर हम चर पद की बात करें प्यारे बच्चों, तो जो चर पद है वो ए है और बी है। अगर हम इसमें बात करें तो एक वेरिएबल ए है और एक क्या है, बी है, ठीक है। अगर अचर पद की बात करें तो इसमें स्वतंत्र रूप से जो अकेले अचर पद दिख रहा है वो यही है जिसका नाम है छह, ठीक है, बढ़िया है। देखिए रोज अच्छे से पढ़ रहे हो, कभी कभी टेक्निकल इशू हो जाती है, थोड़ा साथ देना चाहिए। ये नहीं कि हम भाग जाएं, जाओ तो जाओ, मेरा क्या घाटा। हाँ, कभी कभी आज सिस्टम में कुछ इशू चल रहा है तो आपको साथ देना चाहिए, रहना चाहिए, थोड़ा वेट कर लेना चाहिए।
पांच वाई, इसमें देखो वेरिएबल क्या है, वाई है, इसमें वेरिएबल क्या है, एक्स है, तो ये क्या है, वेरिएबल है। कांस्टेंट क्या है, कांस्टेंट क्या है, इसमें फोर है, ये क्या है, अचर है, अचर। ये क्या है दोनों, ये दोनों क्या है, चर पद है। अरे यार चर, हाँ चर, ये सही है, ओके। किसी को कोई डाउट? नो डाउट, कोनो दिक्कत नहीं ना भैया, देख ला पूरा बोर्ड अच्छे दिखाता है ना। हम्म, ये बैच लोग शेयर नहीं कर रहे हैं, ये बैच अब बुढ़ी हो चुकी है, इसमें मैंने काफी कुछ पढ़ा दिया, लेकिन आप नहीं चाहते हो कंप्लीट करें, कहेंगे कि पूरा नहीं पढ़ाते यूट्यूब पे आप, तो काहे को पढ़ाए तुम, तब तक ठंडे हो जाते हो भाई, पढ़ने का मन करता नहीं है, है ना। हाँ अधिकतर ऐसा ही करते हैं, दस क्लास देखेंगे, पंद्रह देखेंगे, छोड़ देंगे। नहीं, वही अगर आप पांच सात सौ जमा करके देखोगे तो गरज मार, मतलब जैसे बोलते हैं ना, गरज पड़ेगी देखोगे। यही प्रॉब्लम है ना भैया, यही इसीलिए यूट्यूब पर नहीं चलता पूरा। देखेंगे फिलहाल अभी सप्ताह में दो दिन चल रही क्लास, क्लास पे फोकस करते हैं, कुछ बच्चे पढ़ने वाले भी हैं। चार x y plus seven z square और टी। अब बताइए इसमें चर पद क्या है, बताइए वेरिएबल बताइए कितने हैं, कौन कौन से हैं। दूसरे वाले में वेरिएबल बताइए, जल्दी करें। डाउन लिखे मतलब क्या, ज्यादा ऊपर जा रहा है क्या? ये ऊपर ही नहीं देखना आपको, जहां तक दिख रहा है वहीं तक देखना है बस। चलो भाई बहुत अच्छा। Bhupesh, Juhi, Shweta, Pankaj, X Y Z. First वाले में क्या है, एक्स वाई जेड और टी भी तो है, इसको क्या बुलाया गया भैया? यही तो गड़बड़ है, मिस्टेक कर रहे हो आप। एक्स वाई जेड और टी भी है इसमें, इसमें क्या क्या है, एक्स वाई और फी भी है। जितने भी लेटर आप देखेंगे ए से लेके जेड तक के, वो सभी क्या होते हैं, वेरिएबल होते हैं। पहचान तो कोई बड़ी बात नहीं, सभी जान गए। जितनी भी गिनती की नंबर है वो क्या कांस्टेंट है। इसमें कांस्टेंट क्या है बताओ भाई साहब, वन अपान थ्री क्या है, कांस्टेंट है, अचर है ये, ये कभी भी मतलब चेंज नहीं होगा। इसमें नाइन अपान थ्री अचर है, इसमें फाइव है अचर पद।
बीजगणितीय व्यंजक किसे कहते हैं जानते हो? लिखो भैया, दिख रहा है ना? बीजगणितीय व्यंजक, इंग्लिश वाले लिखेंगे अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। चलो बताओ सब भाई, यक्स वाई सात यक्स वाई, बताइए क्या इसमें कोई बीजगणितीय व्यंजक है? जवाब दीजिए। ए बी सी डी में कौन सही है? प्रतिमा जी बताइए, महाबोधि बेगम, साक्षी बताइए भैया, यहाँ पे जल्दी करिए कि इसमें बीजगणितीय व्यंजक कौन है। आइए मैं बताता हूँ। देखिए, जब चर और अचर पद दोनों से मिल करके मिक्स होकर के कुछ पद बनता है तो वो अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन कहलाता है, बीजगणितीय व्यंजक कहलाता है। ठीक है, अगर अकेले चर है या अकेले अचर है तो वो बीजगणितीय व्यंजक नहीं है, वो कोई प्रकार का बहुपद भी नहीं है। ठीक है, जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल ये बीजगणितीय व्यंजक है क्योंकि इसमें चर पद है एक्स वाई और अचर पद है सेवन। जैसे सेवन प्लस टू वाई, ये भी क्या है, बीजगणितीय व्यंजक है, इसमें भी चर अचर मिलकर के कोई संक्रिया हो रही है। ये सबको समझ में नहीं आएगा, इसमें संख्या भी ज्यादा नहीं रहेगी। मुझे पता है ये क्लास दिमाग से समझने वालों के लिए, सबके लिए नहीं है। ये एक प्रकार आप एडवांस मैथ कह सकते हो। Nine y plus seven x square, इसमें चर अचर सब शामिल है। जैसे बारह यक्स टी, इनका गुणा करेंगे तो क्या आएगा, ट्वेल्व यक्स टी या ट्वेल्व टी एक्स, क्या है बीजगणितीय व्यंजक। कोई डाउट नहीं किसी को? नो डाउट। चलिए ठीक है, बहुत अच्छी बात है, वेरी गुड। अब एक नया बैच हमारी कोशिश है कि आ जाए जल्दी ही, बताएंगे टेलीग्राम पे सूचित करेंगे, डेली जुड़े रहें। बस इसी सप्ताह हमारी कोशिश है एक न्यू बैच लाएंगे यूट्यूब पर फ्री, ठीक है, बहुत जल्दी लाने वाले हैं। जो बच्चे सिर्फ एक महीना में ganit सीखना चाहते हैं वो PVR Study ऐप में ज्वाइन कर लें, इसमें आप सिर्फ एक डेढ़ महीना में पूरा सीख जाएंगे ढंग से। आइए, अब ये चीज आप समझ गए तो अब इसमें मेन चीज ये है।
चर पदों का जोड़ना, एडिशन ऑफ वेरिएबल। लिखिए, हम शॉर्टकट में लिख देते हैं एड ऑफ वेरिएबल्स। प्यारे बच्चों यहां पर बिल्कुल प्यार से देखना, अगर हम 9 में 5 को जोड़ते हैं तो सबको पता है कि 14 होता, 14 सबको पता है। मुझे ये बताओ कि अगर दो यक्स में हम तीन यक्स को जोड़ेंगे तो क्या होगा, बताओ। हम्म, आइए देखिए, अगर हम यक्स में यक्स को जोड़ेंगे तो क्या होगा। इसमें कुछ चीजें होती हैं जो आपको जानना चाहिए पहले। सजातीय विजातीय पद, क्या हुआ, मिट गया, कैमरा बंद हो गया। अच्छा हुआ कुछ बोला नहीं मैंने, आवाज जा रही थी चूंकि। चलो ठीक है, कैमरा बंद हो गया था। तो मुझे लगता है ना वॉइस वाला सिस्टम अलग से रखना चाहिए, उससे संबंधित नहीं तो अच्छा रहेगा, आवाज भी नहीं तो बंद हो जाती है ना। ठीक है, हाँ, नहीं तो अचानक बंद हो जाता ना, गरियाने का मन करता है, लेकिन मैंने आज थोड़ा कंट्रोल किया, आप लोग सुन नहीं पाए इसलिए, आवाज अलग से थी इसलिए नहीं गई। चलो ठीक है, तो ये हो गया, ऐसी बात नहीं, अच्छे लोग हैं। तो कितना आएगा ये ये भाई पांच एक्स आएगा, और ये यक्स में यक्स जुड़ेगा कितना, दो एक्स। अब मैं वही चीज समझा रहा हूं, समझिए थोड़ा सा, नहीं समझ में आएगा बताना। जैसे नौ यक्स वाई, इसमें यक्स वाई जोड़ेंगे तो ये दस एक्स वाई हो जाता है। लेकिन ये होता कैसे है, क्यों होता है, समझना यहाँ पे, ठीक है, समझना थोड़ा सा। इसके पहले आपको एक चीज और आना चाहिए। देखो यहाँ पे क्या चीज है, जैसे मैंने लिखा नाइन यक्स वाई स्क्वायर, तो इसमें होता है गुणांक, चरों का गुणांक, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएबल। साथियों इसमें यक्स और वाई क्या है, वेरिएबल है, और नाइन क्या है, कांस्टेंट है। तो वेरिएबल और कांस्टेंट का आपस में जो मल्टीपल हो रहा है, इसमें जो भी कांस्टेंट है वो उसका गुणांक है।
जैसे हम कहें कि यक्स वाई का गुणांक क्या है, तो भाई साहब यक्स वाई में गुणा कैसे हुआ? नौ से, तो यक्स वाई का गुणांक क्या है? नौ है। बहुत अच्छी चीज है जो बता रहा हूं, समझना ध्यान से, ठीक है। अच्छा ये बताओ कि बारह यक्स स्क्वायर वाई में यक्स स्क्वायर का गुणांक बताओ, जल्दी बताओ भैया, चलो क्या होगा? रोशनी, बहुत अच्छा, वेरी गुड, ठीक है। तो प्यारे बच्चों इसमें इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, वाई स्क्वायर का गुणांक नहीं पूछा, यक्स स्क्वायर का पूछा, इसको अलग कर लो, बाकी का जो है बचा वो सब आंसर है। तो बारह वाई क्या आएगा? बारह वाई। सपा युवा क्या लिखा भाई, यही तो आ रहा है समझ में? जस्सी पाल, श्वेता प्रतिमा, लोधी, सबका आ रहा है, चलो बढ़िया है, मस्त है ना, कोनो दिक्कत नहीं किसी को। चलो तो ये बताओ फिर पहला इसमें सब में हमें आप चरों का गुणांक बताइए, चरों का गुणांक बताइए। इसमें ए स्क्वायर का गुणांक बताओ, सभी में चरों का गुणांक बताइए। और आज का टाइम ओवर हो रहा है।
आज का टॉपिक है सजातीय विजातीय पद और इसके साथ साथ हम पढ़ेंगे चर पदों का जोड़ घटाना। ठीक है, क्या क्या पढ़ेंगे? सजातीय विजातीय पद और चर पदों का जोड़ घटाना। जवाब दीजिए, क्या इसमें से कोई बता सकता है? कोई बता सकता है इनमें सजातीय पद? बहुत अच्छा बच्चा, वेरी गुड। कमेंट सबके दिख रहे हैं मुझे, बस थोड़ी सी तसल्ली। बहुत अच्छा। इसमें सजातीय पद अगर हम बात करें तो प्यारे साथियों ये देखिए एक्स का स्क्वायर है, ये वाला है, सी वाला है। क्यों? क्योंकि इसमें चर भी समान है, घात भी समान है। ठीक है, सजातीय होने के लिए चर समान होना चाहिए और घात भी समान होना चाहिए। यहां पर देखिए इसका बेस्ट एग्जाम्पल है, परिभाषा सब दिया है, पढ़िए। आइए मैं पढ़ के आपको समझाता हूं एक तरफ से। चलो देखो, समझो यहाँ पे कह रहा कि एक बहुपद के वे पद जिनमें समान चर, समान चर जो है वो एक से अधिक हो सकते हैं, हो चरों के समान घातांक भी हो, मतलब चर भी समान हो, उनकी घात भी समान हो। जैसे इसमें फॉर एग्जांपल देखिए, समझना है यहाँ पे? कह रहा कि तीन एक्स वाई धन नौ एक्स धन एट एक्स वाई माइनस सात एक्स धन दो गुणे दो में इसमें तीन एक्स वाई और आठ एक्स वाई सजातीय हैं। काहे को सजातीय हैं? क्योंकि इसमें भी यक्स है और वाई है, इसमें भी यक्स है और वाई है। संयोग से इसमें भी यक्स की घात एक है, इसमें भी यक्स की घात एक है, इसमें वाई का घात एक है, इसमें वाई का घात एक है। जैसे देखो यहाँ पर अगर मैंने ए लिख दिया तो यहाँ पे कितनी घात है बताइए, ए का कितना पावर है? क्लास को खूब दबा के सभी साथियों को शेयर करिए, निवेदन है आपसे, जिससे क्लास रेगुलर चल सके साथियों। यूट्यूब पर टोटल फ्री होता है, इसका कोई फीस नहीं लगता है। साइलेंट किलर आपका कमेंट आ रहा है। रूबी देवी, अमन कुमार, महबूबी बेगम, प्रतिमा लौकुश, अनुष्का तिवारी, शोभित, श्वेता सिंह, सबके कमेंट आ रहे हैं। आइए ठीक है, बढ़िया, समझिए आगे। हाँ, पावर इसका वन है। अगर किसी भी चर पद पर, वेरिएबल्स पर कोई भी प्रकार की घात नहीं लगी है, जैसे मान लीजिए यहाँ यक्स की घात क्या लगी है, पांच, समझना ठीक है। यहां पर मैंने लिखा यक्स घात कुछ नहीं लगा है, तो यहां पर हमेशा वन माना जाता है। क्या मानते हैं भैया? एक मानते हैं हमेशा, ठीक है। हाँ, तो आइए समझाते हैं विस्तार से। ये सजातीय पद है कैसे? क्योंकि इसमें चर जो है यक्स है और वाई है। बढ़िया, इसमें भी चर क्या है, यक्स है और वाई है। ये क्रम आगे पीछे हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इसमें पहले यक्स है बाद में वाई है, इसमें वाई पहले है यक्स बाद में है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सजातीय विजातीय में आगे पीछे हो सकता है, ठीक है, जैसे मल्टीपल में होता है। सीरियल चेंज करने से गुणा पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो दो का गुणा तीन में करोगे तब वो छह होगा और तीन का दो में करोगे तब वो छह होगा। वैसे उदाहरण, जैसे चक्कू पे तरबूज गिराओ या तरबूज पे चक्कू, कटता तरबूज ही, चक्कू तो नहीं कटेगा ना, समझ गए, ठीक है। तो ये दोनों क्या है, यक्स का पावर टू है, इसमें भी यक्स का टू है, वाई का एक है, इसमें भी वाई का एक है, सजातीय पद है। इसमें देखिए चर पद क्या है, एक्स है, वाई है, जेड है। इसमें भी चर पद एक्स वाई जेड है। इसमें घातें देखिए एक है, एक है, एक है, सब में एक एक घात है। पहले तो चर समान है, दूसरा घात एक एक है, तो क्या है, सजातीय पद है। एक चीज और देखना, इस क्लास को हर कोई नहीं देखेगा क्योंकि इसमें दिमाग लगेगा और दिमाग हर कोई लगाना चाहता नहीं है, बहुत दिमाग लगेगा। मुझे पता आधे ज्यादा भाग जाएंगे, आज संख्या ज्यादा नहीं होगी, खोपड़ी का प्रयोग होगा आज इसमें।
ये दोनों सजातीय पद नहीं है, बताओ क्यों? ये दोनों सजातीय पद नहीं है, बताओ क्यों? जवाब दीजिए। दीपक, बताओ भैया। चलो। भूपेश चतुर्वेदी, इंद्रजीत राजभर, बताइए। सौरभ यादव, माही, नेहा मिश्रा, आगे बढ़े, बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं किसी को। चलो भैया, ये सजातीय पद नहीं है। एक्चुअली बात क्या है कि इसमें चर तो यक्स है, इसमें भी क्या बोलना था, इसमें चर यक्स वाई है, इसमें भी यक्स वाई है। आप कहोगे आप तो यही बताए थे चर समान होगा तो सजातीय होगा, नहीं जनाब, एक और बताए थे, चर तो समान होना चाहिए, घात भी समान होनी चाहिए। इनकी पावर एक्स की वन है, इसमें भी वन है, बट वाई की घात इसमें वन है, इसमें टू है, इसलिए सजातीय नहीं है। समझ रहे हो ना? सिर्फ समान जाति होने से ही नहीं, पावर भी इक्वल होनी चाहिए। सिंपल सा ऐसे बात समझिए। आजकल के देश समाज में जो है, हमारे यहाँ जो सामाजिक मान्यता है, शादी विवाह अपनी ही जाति जाति में होते हैं, है ना। बाकी कानूनी रूप से आप किसी भी जाति में, किसी भी धर्म में शादी विवाह कर सकते हैं, मान्य है संविधान के अनुसार, लेकिन सामाजिक सिस्टम के अनुसार नहीं। तो मैं इसको क्यों बता रहा हूँ, इसलिए बता रहा हूँ कि जाति समान है अगर दो लोग की, और लड़का का मान लो कि प्रधानमंत्री का बेटा है या मुख्यमंत्री का बेटा है, और लड़की अगर बहुत निहायत गरीब परिवार से, मजदूर परिवार से, कभी सुने वैसे शादी जल्दी पॉसिबल नहीं होता। या लड़की भी अच्छे परिवार से हो सकती है, लड़का गरीब परिवार से। जाति तो समान है लेकिन पावर समान नहीं है, पावर समान नहीं है, समझ रहे हो ना? पावर मतलब जान रहे हो ना? पावर मतलब कई रूप से होती है, रुतबा, पैसा और बहुत सारा सिस्टम है उसके पीछे, आप समझ गए होंगे, समझदार हैं। चलिए आगे बढ़े। जाति समान है मतलब चर समान है, इक्वल है, लेकिन पावर समान नहीं, इसलिए सजातीय नहीं है। ठीक है, ये math की भाषा है। इसमें देखिए ये सजातीय है, ये तीनों सजातीय ही लिखे गए थे, क्योंकि इसमें देखिए चर एक्स वाई है, इसमें भी एक्स वाई है, घातें भी इक्वल हैं। समझ में आया ना? मैं पढ़ाता ही हूं, पढ़ाने के अलावा बाहर का कुछ नहीं बोलता हूं, लेकिन मुझे समझाना पड़ता है एग्जाम्पल के माध्यम से, तो लोगों को लगता है कि तो फालतू बात कर रहा है। ये मेरी पसंद है, जरूरी थोड़ी सब किसी को आए। चलो देखो, विजातीय पद क्या होते हैं, सेम वही जो अभी बताया था। जैसे यहाँ पर देखिए तीन एक्स वाई है और ये माइनस सेवन एक्स है, विजातीय पद है। इन्हें इंग्लिश में अनलाइक टर्म्स बोलते हैं, लेकिन ऐसा क्यों?
अनलाइक टर्म्स क्यों है? क्यों? चर एक्स वाई है इसमें, इसमें चर सिर्फ एक्स है, वाई नहीं है, इसलिए क्या है? विजातीय पद है। क्या है? विजातीय पद है। सबको समझ में आए? हमारी कोशिश ये है, भले हम एक घंटा में एक टॉपिक पढ़ाएंगे, लेकिन जितने लोग आएंगे उनको सीख के जाना है, यही मेरी अलग विशेषता है। आइए देखिए, ये टी है, टी फॉर टमाटर, ये विजातीय पद है, जानते हो क्यों? ए वाला विजातीय पद है, क्यों? ये भी विजातीय पद है, जानते हो क्यों? बताइए, जवाब दीजिए और फटाफट क्लास को शेयर करिए दबा के। बच्चे आज ज्यादा नहीं, क्योंकि आज नोटिफिकेशन नहीं गया इसका, कोई बात नहीं। भूपेश, दीपक, सौरभ, आकाश सिंह, नोटिफिकेशन नहीं गया इस क्लास का, कोई बात नहीं, अच्छी बात है, बाद में जाएगा, बाद में देखेंगे। चलिए ठीक है, ये विजातीय पद है क्योंकि इसमें यक्स है और टी है, इसमें भी यक्स और टी है, ठीक है। इसमें यक्स की पावर वन है, इसमें यक्स की पावर टू है, इसमें टी का पावर टू है, इसमें टी का पावर वन है, घात इक्वल नहीं, इसलिए विजातीय पद है। ये भी विजातीय पद है क्योंकि इसमें यक्स वाई है, इसमें भी यक्स वाई है, यक्स का पावर इसमें पांच है, इसमें क्या है तीन है, इसमें वाई तीन है, इसमें वाई चार है, इक्वल नहीं है पावर। ठीक भैया, मस्त है, चलो आगे बढ़ी फिर सब भाई चला। यह देखा सी नंबर, ईमानदारी के साथ ये भी जातीय पद क्यों है? सी वाला, सी वाला भी जातीय पद क्यों है? गौरव माफिया ठीक ठाक हो भैया? हाँ, ये भी जातीय पद है क्योंकि इसमें वाई गायब हो गया है, ये पी का पावर टू है, ये तो ठीक ठाक है, यक्स का पावर वन है, ये भी ठीक ठाक है, इससे मैच करता है, आठ भी है, आठ भी है, बट वाई गायब हो गया इसमें से, ये बागी हो गया भैया, तो गड़बड़ हो गया सब।
बताइए, क्वेश्चन बताइए, इसमें कौन सा जातीय पद है? कमेंट करेंगे आप, क्या पता है? अगर आपको ए वाला लगता है तो आप कमेंट में लिखेंगे टू ए, अगर आपको डी वाला लगता है तो कमेंट में टू डी, सी वाला है तो टू सी, ऐसे कमेंट करेंगे। जल्दी करें फटाफट, वेरी फास्ट। अगर आपको वाला लगता है तो आप कमेंट टू ए, अगर आपको वाला लगता है तो कमेंट में वाला है तो ऐसे कमेंट करेंगे। करें फटाफट, वेरी फास्ट। आगे बढ़े। चल भैया बहुत अच्छा, अगले सवाल की तरफ आगे बढ़ते हैं। इसमें निम्नलिखित में कौन विजातीय पद है? तो इसमें देखो यक्स के पावर वन है, इसमें टू है, घात है ये जो बगल में गिनती है, ये पंद्रह एक्स घात दो है, ये पहला वाला ही है, बाकी सभी समान है। गिनती से कोई मतलब नहीं होता, एक चीज देखना इनके गुणांक से। जैसे यहां पर अगर लिखा है सात यक्स स्क्वायर वाई, यहां पर सिर्फ इतना लिखा है, दोनों सजातीय हैं। ये जो आगे गुणांक लगा है इस गिनती से कोई मतलब नहीं होता है, सिर्फ चर समान हो और घात समान हो, ठीक है। अगर इसके आगे हम तीन भी लगा दें तभी ये सजातीय है, सात लगा दो, पांच लगा दो, कुछ भी लगा दो, गिनती कुछ भी हो, मीन्स गुणांक कुछ भी हो, सिर्फ और सिर्फ चर पद इक्वल हो दोनों में और घाते भी इक्वल हो, बस। बताइए तीन में जवाब दीजिए, जल्दी करिए थ्री में। मीरा गुप्ता, सचिन कुमार, अखिलेश कुमार, पुष्पेंद्र कुमार, भूपेश चतुर्वेदी, जल्दी करें भैया फटाफट। चलिए, जिनको कोई इंक्वायरी करना है नीचे मोबाइल नंबर चल रहे हैं, ध्यान से देखें, उन पे संपर्क करिए। विजातीय पद, यक्स की घात पांच है, वाई की घात एक है, सही है, इसमें कोनो दिक्कत नहीं है भाई साहब, ये ठीक है, सजातीय है। इसमें टी का घात तीन है, एच और जी एक एक घात का है, ठीक है। इसमें देखो आर वी डब्ल्यू है, इसमें आर के घात दो है, ए में आर की घात एक है, ये इसका घात दो है समझना, इसका घात ये तीन है, ये बगल में टाइपिंग में नहीं आता इसलिए ऐसा लिखा है। तो करेक्ट आंसर इज सी वाला, थ्री सी।
सभी छात्र डेली फ्री क्लास के लिए टेलीग्राम पर PVR Study को जरूर ज्वाइन कर लें, ईमानदारी के साथ ज्वाइन कर लें, पक्का कर लें, ठीक है। आगे बढ़ें। सजातीय विजातीय आप समझ गए हो आज, तो अगली क्लास दस बजे से है। हाँ, ये क्लास मैं थोड़ी छोटी रखता हूँ, ठीक रहेगा ना। आज इस क्लास का नोटिफिकेशन नहीं गया, बच्चे कम है, ये क्लास थोड़ी छोटी रखता हूँ। आज आपने सजातीय विजातीय पढ़ लिया है, कल हम आपको ये पढ़ाएंगे। ये देखो यहाँ पे, कल हम आपको ये पढ़ाएंगे, जैसे तीन एक्स वाई, इसमें एक्स वाई जोड़ेंगे तो क्या होगा बताओ। इनको होमवर्क करना अगर आपको आता है तो इनको जोड़िए, बताइए कितना आएगा। इनको जोड़ के आप बताएंगे।